अगर आपके भी कंघे में भर भर कर गुच्छों में बाल झड़ रहे हैं, बाल बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, हेयर ब्रेकेज बढ़ गया है तो आज के इस वीडियो में एक बहुत ही इफ़ेक्टिव हेयर मास्क मैं आपको बनाना सिखाऊँगी, जिसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एग का यूज़ करा है। हमें पूरे एक एग का यूज़ करना है, लेकिन एग के केवल व्हाइट पार्ट का हमें यूज़ करना है। आप चाहें तो येलो पार्ट को भी यूज़ कर सकते हैं। एग का जो व्हाइट पार्ट होता है ना, इसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। हमारे बाल कैरेटिन यानी कि प्रोटीन से ही बने हुए होते हैं। अगर आप चाहें तो पूरे एक एग को भी यूज़ कर सकते हैं। मैं भी पूरे फुल एग को यूज़ कर रही हूँ। येलो एंड व्हाइट दोनों को ही मैंने मिक्स कर दिया है। पूरा एक अंडा जो होता है ना, बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है हमारे बालों के लिए। ये हमारे बालों की जड़ों को मजबूती देने का काम करता है। हमारी हेयर रूट स्ट्रांग होती हैं तो हमारे बाल झड़ना भी कम हो जाते हैं। आप खुद सोचकर देखिए, बालों की जड़ें मज़बूत हैं तो फिर हेयर फॉल भी बिल्कुल ना के बराबर होगा। अंडे के अलावा मैंने यहाँ पर एलोवेरा का इस्तेमाल करा है। मैंने एक मीडियम साइज़ की एलोवेरा की लीफ को छोटे छोटे पीसेस में कट करना शुरू कर दिया है। छिलके सहित आपको एलोवेरा को काटना है। हम इसे काफ़ी सारे लोग पता है क्या करते हैं, एलोवेरा के छिलके को फेंक देते हैं बेकार समझकर और केवल एलोवेरा के जेल का यूज़ करते हैं। लेकिन इसका छिलका भी बड़ा लाभदायक होता है। एलोवेरा का प्लांट आपको काफ़ी आसानी से नर्सरी में मिल जाएगा, बड़ा सस्ता आता है, दस बीस रुपए का पूरा पौधा आ जाता है और काफ़ी लो मेंटेनेंस प्लांट है। इस पौधे के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए। अब हमने यहाँ पर इस्तेमाल करा है कलौंजी का। एक बड़ी चम्मच भरकर हमें यहाँ पर कलौंजी का इस्तेमाल करना है। कलौंजी हमारे समय से पहले सफ़ेद हुए बालों को काला रंग देती है, जिससे हमारे बाल और भी ज़्यादा हेल्दी दिखाई देते हैं। चलिए हेयर मास्क को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने ब्लेंडर में डाली है कलौंजी, ऊपर से मैं इसमें डाल रही हूँ एलोवेरा। एलोवेरा को डालने के बाद आपको इसमें डालना है एग, जिसे हमने बीट कर कर रखा था। एग को डालने के बाद लास्ट में आप इसमें डालेंगे दही। लगभग चार से पाँच बड़े चम्मच भरकर आपको इसमें दही डालना है। दही हमारे बालों के लिए नेचुरल कंडीशनर की तरह काम आता है। फ्रिज को रिमूव करता है, बालों को बाउंसी बनाता है, वॉल्यूमिनस बनाने का काम करता है। बालों में बहुत ही अच्छी शाइन आती है। इस हेयर मास्क को आपको वीकली ट्रीटमेंट की तरह यूज करना है, यानी कि हफ़्ते में केवल एक दिन आपको इस हेयर मास्क को लगाना है और आधा घंटा लगाकर छोड़ देना है। आधे घंटे के बाद आप अपने बालों को वॉश कर सकते हैं शैम्पू की मदद से। इस हेयर मास्क को लगाना बहुत आसान है, बनाना बहुत आसान है और इसे निकालना भी बहुत आसान है। बड़ी जल्दी निकल आता है। हेयर मास्क बनकर तैयार हो चुका है। टेक्सचर देखिए कितना अच्छा आया है। इसे अप्लाई करें पूरे बालों की लंबाई पर, जड़ों पर, और अप्लाई करने के बाद बालों को कवर कर लीजिए शॉवर कैप की मदद से और आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। उसके बाद बालों को रिंस करें। वीकली ट्रीटमेंट की तरह अप्लाई करें। एक महीने का चैलेंज लेकर देखें, हफ़्ते में केवल एक बार। एक महीने के अंदर आपके बालों में आपको काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। बाल लंबे, घने और सिल्की शाइनी और जड़ों से मज़बूत भी होंगे।